How are you? I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala Nirwan classes. As you know, today is Sunday and in the segment of Sunday I have come with a good story for you. तो आज भी एक कहानी लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। तो आइए आज की कहानी का आगाज़ करते हैं। कहानी कुछ इस प्रकार है गाइस कि एक बहुत बड़ा राज्य होता है, एक बहुत बड़ा साम्राज्य होता है, जहाँ का एक शासक होता है और उस शासक को, उस राजा को तीन पुत्र होते हैं। तो उसी तीन पुत्र की कहानी है और उसमें मैसेज भी बहुत अच्छी है। तो आज की कहानी बहुत ही सुंदर है। तो आइए देखते हैं क्या है। तो क्या होता है, राजा जो जिस राज्य का होता है वहाँ पर जो उसके तीनों पुत्र होते हैं, तो वह अपने पुत्र को बुलाता है एक दिन और तीनों पुत्र से यह बात करता है, पूछता है कि हमको ये बात बताओ कि नाशपाती का वृक्ष कैसा होता है, नाशपाती का वृक्ष कैसा होता है। तो वो उस वह तीनों पुत्र बोलता है कि पिताजी यह तो मालूम नहीं है हमको कि नाशपाती का वृक्ष कैसा होता है। तो उसके पिताजी जो है ये बात उससे कहते हैं अपने लड़के से कि तुम तीनों जो है तीन तीन महीने के अंतराल पर जाओ, कहीं एक जगह जाने के लिए बोलता है और वहाँ पर देखने के लिए बोलता है और देख करके आओ कि नाशपाती का वृक्ष कैसा होता है। तो वो जो जाने का क्रम है वो तीन तीन महीने के अंतराल पर जाना है। मतलब जो बड़ा बेटा है पहले वो जाएगा, देख करके आएगा कैसा पौधा होता है, फिर तीन महीने बाद दूसरा बेटा जाएगा वह देख कर आएगा, और फिर तीन महीने बाद तीसरा बेटा जाएगा और वह देख कर आएगा कि नाशपाती का वृक्ष कैसा होता है। राजा की आज्ञा थी। तो जैसे ही हुआ तो उसका जो पहला बेटा था, सबसे पहले जो बड़ा बेटा था उसको भेजा गया। तो बड़ा बेटा गया और नाशपाती का वृक्ष कोई ऐसा जगह था जहाँ जाना था, तो वह दूसरे प्रदेश में था, वहाँ जाकर के देखा तो उसने देखा कि नाशपाती का जो वृक्ष है वह बहुत ही सूखा है, टेढ़ा मेढ़ा पौधा है, मतलब कि कोई भी पॉजिटिविटी उसमें नहीं दिखी उसको, हर चीज़ निगेटिव ही दिखा कि मतलब ये पौधा जो है उतना मतलब उसको अच्छा नहीं लगा, वो पौधा में उतना ग्रोथ नहीं थी और जैसा एक हेल्दी पौधा होता है ग्रीन हरा भरा वैसा उसको नहीं दिखा। तो वह देख करके आया और अपने जहाँ वो रहता था अपने निवास स्थान में पहुँच गया। फिर बात हुई तो तीन महीने बाद, तीन महीना बीत गया, फिर दूसरा पुत्र गया और दूसरे पुत्र को भी तीन महीने के बाद मौका मिला तो वह भी गया और वहाँ जा कर के उस उसी पौधे को देखने के लिए कहा गया। तो जब तीसरा पुत्र गया तो उसने देखा कि पौधा हरा भरा था, पूरी तरह से हरा भरा था, लेकिन उसमें कोई फल नहीं था, कोई फूल नहीं था। तो वह आया और आके अपने पिताजी से बोला कि पिताजी पौधा तो बहुत ही अच्छा था, बहुत ही खूबसूरत था, बहुत ही हरा भरा था, लेकिन उसमें कोई फूल नहीं था, कोई फल नहीं था। वृक्ष अच्छा था लेकिन उसमें कोई फूल फल नहीं था, इसलिए हमको उतना भी खूबसूरत वो उतना भी अच्छा नहीं लगा। फिर क्या होता है, इसी क्रम में फिर तीन महीना बीत गया और तीन महीने के बाद जो है तीसरा पुत्र गया।
और तीसरा पुत्र गया तो वह भी वहीं गया, उसी पौधे को देखने गया और देखा। बाद में बोला कि यार गजब पौधा है, हरा भरा भी है और फूल फल से भरा, फल से लदा हुआ पौधा है, मतलब इतना फल है उस पौधे में कि पौधा झुक गया है फल के वजन से। तो उसने भी देख लिया। फिर क्या हुई, जब तीनों, जब राजा को ये बात मालूम हुई कि तीनों पुत्र ने मतलब वो देख लिया, मतलब पौधे को देखा और सब आ गया है, तो एक दिन राजा अपने तीनों पुत्र को सभा में बुलाए और उनसे पूछा गया कि बताओ तुमको पौधा कैसा लगा। ये सवाल सबसे पहले बड़े पुत्र जो ज्येष्ठ राजकुमार था उससे पूछा गया कि तुम बताओ कि तुमको पौधा कैसा लगा। तो बड़े बेटे ने कहा कि पौधा तो अच्छा था पर टेढ़ा मेढ़ा था, उतना अच्छा पौधा नहीं था। उसके बाद तीन महीने के बाद दूसरा गया था, उसने बताया कि पौधा हरा भरा था लेकिन उसमें कोई फल नहीं था। फिर जब तीसरे को बुलाया गया, तीसरे ने कहा पौधा इतना शानदार था कि जैसा एक पौधा होना चाहिए, हरा भरा फलों से भरा हुआ लदा हुआ, वैसा ही पौधा था। मेरे दोनों भाई झूठ बोल रहे हैं, छोटे वाले ने कहा। तो बड़ा आश्चर्य हुई राजा को कि झूठ क्यों बोलेगा। राजा जब ये बात हो गई तो राजा ने कहा कि तुम तीनों ही सही बोल रहे हो, तुम तीनों भाई का कहना सही है, जिसने जो देखा वह वही बात यहाँ कह रहा है और उसी पौधे की बात हो रही। कोई ऐसा नहीं कि बड़ा भाई झूठ बोल रहा है या छोटा भाई झूठ बोल रहा है या मंझला भाई झूठ बोल रहा है, तीनों का कहना सही है। लेकिन इस तीनों क्वेश्चन में मेरा तीन सीख है जो मैं ज़िंदगी में तुम्हें देना चाहता हूं, और इसलिए मैंने तीन महीने के अंतराल से तुमको पौधे को देखने भेजा। और उसके पीछे रीजन यह थी, पहली सीख यह है कि कोई भी किसी भी विषय का जो है जब तक कि पूर्ण जानकारी ना हो ना हो बिना पूर्ण जानकारी लिए हुए लंबे समय तक जब तक कि उस चीज़ को तुम देखा नहीं हो तो उसके बारे में कुछ भी डिसीजन करना गलत बात है। क्योंकि पहले बेटे ने कहा था कि पौधा टेढ़ा है, सूखा है, अच्छा पौधा नहीं है, क्योंकि उसने सिर्फ उसका जो है शुरू का आप देखा, जब पहले हर हर जगह का अलग अलग स्टेज होता है, तो पहले पौधे को जब देखा गया तो वो टेढ़ा मेढ़ा और सूखा था, उतना अच्छा पौधा नहीं था। तो पहले बेटे ने कहा था पौधा अच्छा नहीं है। तो राजा की पहली सीख यही थी कि किसी भी जो कोई भी विषय में है कि पूर्ण जानकारी के लिए जब तक कि पूर्ण जानकारी ना हो वह लंब और वह पूर्ण जानकारी लंबे समय तक होती है, तो आप कुछ ही समय में किसी को जज नहीं कर सकते हैं। बहुत जल्दी तुरंत किसी भी इंसान को या किसी भी वस्तु को, किसी भी मशीन को आप तुरंत जज नहीं कर सकते हैं, कुछ समय लगता है। तो ये सीख पहली थी कि तुरंत डिसीजन नहीं लेना चाहिए कि वो गलत है या वो खराब है। दूसरे दूसरे जो दूसरा दूसरा लड़का था, तो दूसरे लड़के ने दूसरे लड़के ने कहा था कि पौधा हरा भरा था लेकिन उसमें फल नहीं था। तो उसको दूसरी सीख यह थी राजा की कि मौसम बदलता रहता है, हर समय एक ही स्टेज में नहीं रहता है। कोई किसी भी किसी भी चीज़ की स्थिति हम हर समय एक ही तरह नहीं होती, चाहे आदमी हो या पौधा हो या फूल हो या कुछ भी हो, वो हमेशा एक जैसा नहीं होता है। तो दूसरे बेटे को ये कहा गया कि तुमने देखा था हरा भरा लेकिन उसमें फल नहीं था, लेकिन तीसरे बेटे ने जो कहा था कि फल है। तो दूसरी मैसेज यह थी कि मौसम बदलता रहता है, जिस प्रकार एक वृक्ष कभी सूखा, कभी फल रहता है, कभी फूल रहता है और कभी फलों से लदा हुआ रहता है, तो इस प्रकार मौसम बदलता रहता है, आदमी का भी और पौधे का भी। फिर तीसरी सीख यह थी कि कभी भी किसी को भी अपने बात पर अड़ना नहीं चाहिए कि मैं ही सही बोल रहा हूँ, बाकी सब झूठ बोल रहा है। तीसरे बेटे ने कहा था ना कि भैया झूठ बोल रहे हैं, सरासर झूठ बात बोल रहे हैं। तो तीसरा सीख राजा की यह थी कि कभी भी किसी भी कंडीशन में अपने बातों पर ही नहीं अड़ना चाहिए जब तक कि पूरी नॉलेज नहीं हो। तो पूरा समय को देखते हुए सिर्फ अपनी बातों पर नहीं अड़नी चाहिए कि नहीं मैं जो कह रहा हूँ यही सही है, क्योंकि बाकी दोनों भाइयों ने जो देखा था वह भी सही था, वह भी गलत नहीं कह रहा था। पहले ने कहा था कि सूखा टेढ़ा पेड़ है, टेढ़ा मेढ़ा पेड़ है, तो वह भी सही बोल रहा था। दूसरे ने कहा हरा भरा था तो प, पर फूल फल नहीं थे, वह भी सही कह रहा था। और तीसरे ने क्या कहा कि दोनों भाई झूठ बोल रहा है। तो ये बातें थी कि आप जो है किसी भी बात को मतलब ऐसा ना लें कि वो बाकी लोग झूठ बोल रहा है, सिर्फ आप ही सही बोल रहे हैं, मतलब एक बात पर अड़ना नहीं चाहिए। तो ये तीनों सीख थी राजा की, और यह सीख राजा ने कहा कि जीवन भर तुम तीनों को इस बात की सीख होनी चाहिए, इस बात को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। तीनों एक मैसेज थी। तो कहानी बस इतनी सी है, और कैसी लगी कहानी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद।